नमस्कार दोस्तों, मैं एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं ancient investing के इस Youtube चैनल पर, जहां हम जानेंगे स्टॉक मार्केट के बारे में। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं TCS के क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स के बारे में। आज TCS ने अपने क्वार्टरली रिजल्ट्स को अनाउंस कर दिया है, तो चलिए देखते हैं इस बार कंपनी ने कैसा प्रदर्शन किया है। रिजल्ट्स देखने से पहले देख लेते हैं कंपनी ने अपने शेयर होल्डर्स को dividend कितना दिया है। तो इस बार कंपनी ने अपने शेयर होल्डर्स को चौबीस रुपये पर इक्विटी शेयर का dividend अनाउंस किया है। तो अभी हम आ गए हैं TCS के क्वार्टरली रिजल्ट्स की तरफ, और सबसे पहले मैं आपको ये क्लियर कर देता हूं कि जो भी फिगर्स दी गई हैं वो सभी रुपीज़ इन करोड़्स में दी गई हैं। तो अब देख लेते हैं कंपनी की टोटल इनकम। पिछले साल कंपनी की इनकम जहां इक्यावन हज़ार पाँच सौ बहत्तर करोड़ रुपए थी, वो इस साल बढ़कर साठ हज़ार तीन सौ सैंतीस करोड़ रुपए हो गई है, जबकि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे अट्ठावन हज़ार सात सौ उनचास करोड़ रुपए से बढ़कर ये साठ हज़ार तीन सौ सैंतीस करोड़ रुपए हो गई है। कंपनी की इनकम को अगर ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कैलकुलेट करते हैं तो इसमें 17% की जंप देखने को मिल रही है। अब देख लेते हैं कंपनी के एक्सपेंसेस, यानी कंपनी ने खर्च कैसे किए हैं। तो पिछले साल कंपनी के खर्च जहां अड़तीस हज़ार दो सौ आठ करोड़ रुपए के थे, वो इस साल बढ़कर चवालीस हज़ार नौ सौ छियालीस करोड़ रुपए के हो गए हैं, जबकि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे चवालीस हज़ार एक सौ पाँच करोड़ रुपए से बढ़कर ये चवालीस हज़ार नौ सौ छियालीस करोड़ रुपए हो गए हैं। कंपनी के एक्सपेंसेस को अगर ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कैलकुलेट करते हैं तो इसमें 17% से ज़्यादा की जंप देखने को मिल रही है। अब इनकम में से एक्सपेंसेस को माइनस करेंगे तो हमें मिलेगा प्रॉफिट। तो देख लेते हैं इस बार कंपनी ने कैसा प्रॉफिट जनरेट किया है। तो पिछले साल कंपनी का प्रॉफिट जहां नौ हज़ार नौ सौ उनसठ करोड़ रुपए था, वो इस साल बढ़कर ग्यारह हज़ार चार सौ छत्तीस करोड़ रुपए हो गया है, जबकि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे दस हज़ार आठ सौ तिरासी करोड़ रुपए से बढ़कर ये ग्यारह हज़ार चार सौ छत्तीस करोड़ रुपए हो गया है। कंपनी के प्रॉफिट को अगर ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कैलकुलेट करते हैं तो इसमें तकरीबन 15% की जंप देखने को मिल रही है। अब देख लेते हैं कंपनी का ईपीएस यानी अर्निंग पर शेयर। तो पिछले साल कंपनी का ईपीएस जहां 26.85 था, वो इस साल बढ़कर 31.14 हो गया है, जबकि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे 29.64 से बढ़कर यह 31.14 हो गया है। अगर लॉन्ग टर्म के नज़रिए से देखा जाए तो TCS ने अच्छे नतीजे पेश किए हैं। अब क्योंकि ये रिजल्ट्स मार्केट क्लोज हो जाने के बाद आए हैं, तो कल देखना होगा मार्केट इस पर कैसा रिएक्शन देता है। और हाँ दोस्तों, ये ब्लू चिप शेयर्स न सिर्फ आपके कैपिटल को सेफ रखते हैं, बल्कि पाँच साल में आपके पैसे को डबल भी कर देते हैं। TCS जैसा शेयर जो न सिर्फ आपको कैपिटल एप्रिसिएशन देता है, इसके साथ ही dividend भी देता है, तो ये उन लोगों के पोर्टफोलियो का हिस्सा बन जाता है जिन्हें अपनी कैपिटल को सेफ रखते हुए रिटर्न भी कमाना है। तो ये हमने देखा TCS के क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स को। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों को और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।